सकते हैं इनका बेटा कब्र का सीना चीर कर बाहर आ गया, ट्रेन से गिर जाता है, उसकी मौत हो जाती है। मौत होने के बाद ये लोग दफना भी देते हैं। फिर 8 महीना बाद वो वापस आ जाता है। वापस आने के बाद उसकी आवाज़ चली जा गए थे वहाँ दफनाने के लिए, तो लाश की पहचान भी हो गई।
जी।
और वहीं आपने जो यूपी में दफन किया था, कौन से कब्रिस्तान में दफन किया था?
वही शाहजहाँपुर यूपी पड़ता है।
ठीक 8 महीना बाद कुदरत का करिश्मा कहिए, चमत्कार कहिए या अजूबा कहिए, वो देखने को मिल जाता है इस Mujaffarpur ज़िला में। ठीक 8 महीना बाद एहताब वापस आ जाता है। अभी हम Mujaffarpur में मौजूद हैं। Mujaffarpur में 8 महीना पहले एक खबर छपती है कि Mujaffarpur के जरी कारीगर एहताब को फेंक दिया गया ट्रेन से, और उसके बाद पेपर में एक खबर छपती है कि उसकी मृत्यु हो गई। उतने में ही देखिए, आप पेपर देख सकते हैं, उतने में ही उनके पापा को फ़ोन आता है कि आपका बेटा अब इस दुनिया में नहीं रहा। उनके पापा, हर पापा जानता है कि उसके बेटा का अहमियत क्या होता है। उसके पापा यूपी जाते हैं, आनन फानन में, गरीब घर है, गरीब परिवार है, यूपी जाते हैं। यूपी जाकर बेटा को देखते हैं, आधार कार्ड भी मैच होता है। उसके बाद उस बेटा को दफन किया जाता है। चाचा, यूपी में ही दफन हुए थे?
जी सर।
यूपी में दफन कर दिया जाता है। इनका लाखों का खर्च हो जाता है, कब्रिस्तान में ज़मीन खरीदनी पड़ जाती है, काफ़ी रुपया इनका खर्च हो जाता है। ठीक 8 महीना बाद कुदरत का करिश्मा कहिए, चमत्कार कहिए या अजूबा कहिए, वो देखने को मिल जाता है इस Mujaffarpur ज़िला में। ठीक 8 महीना बाद एहताब वापस आ जाता है घर। क्या है मामला, उनके पापा से हम जानेंगे। आखिरकार जिस बच्चे को दफन कर दिया गया, जिस बच्चे को ट्रेन से फेंक दिया गया, जिस बच्चे का फोटो छप गया, जिस बच्चे का आधार कार्ड वहां मिल गया, वो बच्चा 8 महीना बाद कब्र से कैसे वापस आ गया, जिंदा कैसे हो गया, पूरी बात इनसे हम जानेंगे। कब आपका बेटा यहाँ आया?
ये छः तारीख के है।
6 तारीख को आया।
जी।
आप जब गए थे वहाँ दफनाने के लिए तो लाश की पहचान भी हो गई, और वहीं आपने जो यूपी में दफन किया था, कौन से कब्रिस्तान में दफन किया था?
जी। वही शाहजहाँपुर यूपी पड़ता है।
तो कब्रिस्तान में जो दफन हुआ था वहाँ भी कुछ पैसा लगा होगा?
बहुत लाया, ज़मीन खरीदाया, तख्ता खरीदाया, कफन दफन सब वहाँ के मस्जिद में से मौलाना साहब आए, जनाजा पढ़ाए।
तो सच सच बताइएगा, आपका कितना खर्च हुआ था वहाँ जाने में?
ये सब लेके क्रियाक्रम चालीसवा दसवां बीसवा ये सब कर क्रियाक्रम तीन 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 लाख से बेसी माने खर्चा। वो दिन से तो बैठे हुए हैं अपाहिज है तो वही काम में भिड़े हुए हैं।
आप विकलांग हैं पैर से?
वो ना विकलांग नहीं है, पेंट उंट के काम करते हैं तो वो वही में लगे हुए तो कैसे काम धंधा करेंगे।
सोच सकते हैं, एक पूरा परिवार 8 महीना से एहताब के खोज में परेशान था। लास्ट में पता चला कि एहताब की मौत हो गई ट्रेन से गिरने से, और पहचान भी हो गई, यानी सब चीज़ हो गया, यानी 5-7 लाख रुपया आपका खर्चा हो गया, सारा क्रियाक्रम चालीसवा बीसवा ले, लेते हुए, सारा चीज़ लेते हुए।
सब चीज़ हो गया।
उसके बाद आठ, आठ महीना बाद, आठ महीना बाद कुदरत का ऐसा करिश्मा होता है, चमत्कार होता है, अजूबा होता है कि 8 महीना बाद एहताब घर वापस हो जाता है। कौन है आप उनकी?
वो तो है।
बगल की हैं, इनको जानती हैं क्या
इनको
एहताब को?
जानते नहीं।
कब आप लोग को मिला था खबर?
ये पाँच छः रोज हो गया।
नहीं, कब खबर मिला था कि एहताब की मौत हो गई ट्रेन से गिरने से?
तो आठ महीना हो गया।
8 महीना हो गया।
हाँ।
आप लोग पूरा कंफर्म हो गए कि ये एहताब, ये फोटो किसका है?
हाँ यही था वही देवर है।
देवर है। आपका क्या नाम हुआ?
हाँ। नाम रूबी देवी है।
ओ, यानी सब हिंदू मुस्लिम एक जैसे रहते हैं यहाँ, भाईचारी बहुत अच्छी है, भाईचारी बहुत अच्छी है
सब मिल भाईचारे हैं। जी हम तो हम तो यहाँ अकेले ही हैं, सब हिंदुए लोग हैं यहाँ तो सब मिलजुल के रहते हैं यहाँ।
और सब मिलजुल के आप रहते हैं, भेदभाव कुछ नहीं।
यहाँ से वो कौन दुनिया आश्रम में बाबा ऐसी पागल जकित पहुँचा तो बाबा उठा के आश्रम में ले गए।
अच्छा, जो 5 दिन पहले आया आपका बेटा, 5 दिन पहले आया तो 8 महीना तक उनसे आपने नहीं पूछा 8 महीना आखिरकार वो था कहाँ?
वहाँ आश्रम में था, बाबा उठा के ले गए थे।
ओहो, ट्रेन, यानी ट्रेन से गिरा था जरूर, याददाश्त खो गया था।
याददाश्त खो गया। जी गिरा था। हाँ याददाश्त खो गया, ट्रेन पकड़ के अब वो कहाँ कहाँ कौन दोनी गाँव चल गया तो बाबा माने सलाह पर सोते हुए आता तो उठा के ले गया तो उसको माथा उथा छीला, आश्रम में रखा। तो आश्रम के वही बाबा के बताया से हमको Mujaffarpur बिहार में घर पड़ता है तो लिख के दिया तो वो बाबा टिकट उकट कटा दिए, कटा के तो वह Mujaffarpur भेज
यानी गुंडा मवाली इतना इसको टॉर्चर करता है, इतना टॉर्चर करता है और मार कर फेंक देता है। और इनको खबर आती ज़रूर है, लेकिन जब वहाँ बॉडी दिखती है तो वो किसी और की होती है जिसको आप लोगों ने दफन करके आया था।
जी।
आपके बेटे को कोई आश्रम वाले उठा कर ले गए थे इलाज के दौरान।
जी।
अभी क्या हालत है आपकी बेटी की?
बेटा वही गूंगा बना हुआ है अभी, बोलता कुछ नहीं है,
बोलता कुछ नहीं है, गर्दन में चोट भी है।
गर्दन में चोट भी है।
सोच सकते हैं इनके बेटे की आवाज़ चली गई है, पूरा गर्दन में चोट है। हालांकि कौन उस पर हमला किया कौन नहीं किया वो जानने वाली बात है, लेकिन यहाँ बात है कि
जेल में सर, जेल में है तो उन्हें आदमी हमला किया, सौने आदमी मारा है, मोबाइल पर वीडियो भी दिखा रहा है। वो जेल में जो पकड़ाया हुआ है डीएसपी अपने बो, बोगिए में अरेस्ट किए उनको, बोगी में ही अरेस्ट किया वो आदमी।
बोगी में यानी इतना मारा गया इसको
पचास किलोमीटर से उसको किदो मारते लाया।
50 किलोमीटर और फेंक दिया।
जी सर, लाते मुके वही आदमी। हाँ मोबाइल पर भी देख सकते हो, चंचलबा है वही मार रहा था सब चीज़, मोबाइल पर वीडियो देख।
खुदा का शुक्र है जो आपका बेटा बच गया और आपने जो दफन किया वो कोई और था,
हम सकल था, अब मिल रहा था एकदम, आधार कार्ड भेजे के देखबे करते हैं अभी सब पुलिस।
शकल मिल रहा था, फोटो भी देखिए, फोटो भी सेम है, सेम एकदम, कोई चेंजिंग नहीं फोटो में, सेम फोटो है। और आपने भी वहां जाकर देखा तो कहा मेरा ही बेटा है, यानी इतना कन्फ्यूजन कि आपने पहचान लिया।
जी हाँ,
और जिस बॉडी को आपने पहचाना था उसके फेस पर चोट उट भी था क्या?
उसे ही तो पूरा खून से बस्तर बहुत
चोट था तब ना हूबहू सेम वही तरह के थे तब ना।
खून ही बह गया था, लाश फूल गया था, हफ्ता दिन हो गया था तब हम लोग वहाँ पहुँचे।
ओ, लास्ट में आधार कार्ड के जरिए आप लोगों ने पहचान किया, उसके बाद दफन किया।
पुलिस के यहाँ से हम लोग मोबाइल के द्वारा आधार कार्ड भेजे, से बॉडी पहचान के भेजिए, सही आदमी है कि गलत है। तो वो पुलिस वहाँ के कहा नहीं आप ही के आदमी है सही। तो हम लोग कहे सर लाश को रोक के रखिए, हम लोग आ रहे हैं। यहाँ से बोलेरो कह के गए, सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार के तेल से तेल जड़ गया, सब आते जाते हैं।
बहुत ज़्यादा खर्चा हो गया। सोच सकते हैं इनका बेटा कब्र का सीना चीर कर बाहर आ गया, अभी वो बीमार है, उनका इलाज कहाँ चल रहा है चाचा?
यार अथी ऐसे ही चल रहा है इधरे उधरे। अभी पैसा कौड़ी उड़ी नहीं है, पैसा कौड़ी कहाँ से आए?
अभी इधर उधर पैसा
लोग तो चंदा पहले ही दे दिए हुआ है, चंदा दे के हम लोग गए, मोबाइल पर पैसा हुआ भेजा, तब हम लोग दफनिया पर।
पहले बोलता था वो कि पहले भी गूंगा बोलने वाला बेटा ट्रेन से गिर जाता है, उसकी मौत हो जाती है।
पहले बोलता था।
मौत होने के बाद ये लोग दफना भी देते हैं। फिर 8 महीना बाद वो वापस आ जाता है। वापस आने के बाद उसकी आवाज़ चली जाती है, वो गूंगा हो जाता है, जिसका इलाज ये इधर उधर करवा रहे हैं। तो आप लोगों से निवेदन करेंगे, ये परिवार है Mujaffarpur का, इनकी मदद करें।